हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों हम डिस्कस कर रहे थे BPCCHN के यूनिट वाइज MCQs और हमने ब्लॉक फर्स्ट से सभी यूनिट के MCQs डिस्कस कर लिए थे। आज हम ब्लॉक सेकंड Nutrition के फर्स्ट यूनिट के MCQs डिस्कस करने वाले हैं। यूनिट का नाम है introduction to nutrition and nutritional assessment. इस यूनिट के सभी MCQs अभी हम कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। सो आपको वीडियो तो लास्ट तक देखनी ही देखनी है, साथ ही वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी प्रेस जरूर करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की अपडेट जल्दी से मिल जाए। तो चलिए देखते हैं, फटाफट से सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, इसलिए आपको फटाफट से जितने भी MCQs बताए जा रहे हैं उन सभी MCQs को अच्छे से याद कर लेना है। पहला क्वेश्चन देखिए, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स इन्वॉल्व पूछा गया आपको मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंदर कौन-कौन इन्वॉल्व किए गए हैं, तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना option D, all of these, protein, fat and carbohydrate, तीनों ही क्या है, मैक्रोन्यूट्रिएंट है। माइक्रोन्यूट्रिएंट में आते हैं Vitamins. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is rich source of vitamin C. यहाँ पे आपको पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसमें प्रचुर मात्रा में या फिर सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है, तो आपको यहाँ पे जो करेक्ट आंसर करना वो करना ऑप्शन फर्स्ट है आंवला। जो आंवला होता है उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the other name of vitamin C is, दूसरा नाम आपको पूछा गया है कि विटामिन सी का दूसरा नाम होता क्या है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना option B ascorbic acid. Next question देखिए, retinol is also known as, retinol को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपको आंसर में करना है ऑप्शन सी विटामिन ए का दूसरा नाम क्या है, रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is the rich source of vitamin D. आपको यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा रिचेस्ट सोर्स है विटामिन डी का। दोस्तों यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन फर्स्ट सनलाइट। जो सनलाइट होती है वो सबसे ज़्यादा विटामिन डी का क्या है, रिचेस्ट सोर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, deficiency of vitamin D causes, जो विटामिन डी है उसकी अगर डेफिशिएंसी बॉडी में हो जाए तो क्या कंडीशन कॉज होगी, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना option B osteomalacia. Next question देखिए, और जो पेलेग्रा है, पेलेग्रा होता है vitamin B three, vitamin B three के कमी से, विटामिन बी थ्री की कमी से, और इसमें थ्री डी आपने पढ़ा भी होगा, थ्री डी जो साइन सिम्टम होते हैं वो अराइज होते हैं फिर पेशेंट्स के अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विटामिन के इज एसेंशियल फॉर, जो विटामिन के होता है वो किसके लिए ज़रूरी होता है, तो यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना वो क्या करना, option C blood clotting, blood को क्लॉट करने में हेल्प करता है विटामिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, riboflavin is also known as, riboflavin को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन फर्स्ट, यानी विटामिन बी टू का क्या नाम है, राइबोफ्लेविन। विटामिन बी वन को कहते हैं थायमिन, क्या कहते हैं, थायमिन। तो इस प्रकार से आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विटामिन ए डेफिशिएंसी कॉजेज, जो विटामिन ए है उसकी डेफिशिएंसी क्या कॉज कर सकती है, तो ये सभी कंडीशंस जो आपको दी गई है, all of the above, night blindness, xerophthalmia, Bitot's spot, ये सभी कंडीशंस विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, vitamin B six is also known as, जो विटामिन बी सिक्स है उसको और किस नाम से जाना जाता है, या फिर विटामिन सिक्स, जो विटामिन बी सिक्स है उसका क्या नाम है, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सी पायरिडॉक्सिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन कॉज, जो आयोडीन की डेफिशिएंसी है वो क्या कंडीशन कॉज करेगी? यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन फर्स्ट गॉइटर। गॉइटर जो है वो आयोडीन की डेफिशिएंसी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, disease like rickets, scurvy and beriberi occurs due to the deficiency of. जो डिजीज कंडीशंस यहाँ पे दे रखी है आपको, रिकेट्स है, स्कर्वी है, बेरी बेरी है, ये किसकी डेफिशिएंसी से होती है? तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन डी Vitamins. नहीं, Vitamins की कमी से होने वाली डिजीज कंडीशंस है, रिकेट्स हुई, स्कर्वी हुई, बेरी बेरी हुई, ये सभी Vitamins की डेफिशिएंसी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Processed food generally lack of, जो भी प्रोसेस्ड फूड होते हैं उनमें किसकी कमी होती है? तो यहाँ पर आपको आंसर करना ऑप्शन डी Vitamins. जो Vitamins है इनकी कमी किसमें होती है? प्रोसेस्ड फूड्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is not a fat soluble vitamin. यहाँ पे आपको पूछा गया है कि कौन सा एक फैट सॉल्युबल विटामिन नहीं है। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सी विटामिन सी। जो विटामिन सी है ये फैट सॉल्युबल नहीं है, ये कौन सा है? वाटर सॉल्युबल है। कौन सा है? वाटर सॉल्युबल। और जो फैट सॉल्युबल है वो कौन कौन किससे है? ए डी ई के। और जो बी एंड सी है वो कौन से है? वाटर सॉल्युबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साथ ही ये जो पीडीएफ है दोस्तों मैं बता दूं आपको सिर्फ और सिर्फ हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मिल पाएगी। इसमें दोनों ही लैंग्वेज में MCQs है, हिंदी और इंग्लिश में। अगर आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आए तो आप हिंदी भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, which of which vitamin deficiency causes beriberi. Beriberi जो है वो कौन से विटामिन की कमी से होता है? तो यहाँ पे आपको आंसर करना option D vitamin B one, जिसको थायमिन के नाम से जाना जाता है, और थायमिन की कमी से बेरी बेरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, name of the disease caused by the deficiency of niacin. जो नियासिन है इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज कंडीशन होगी? यहाँ पे आपको आंसर में करना ऑप्शन फर्स्ट पेलेग्रा, जो अभी आपको मैंने बताया था। B three, vitamin B three जो है उसका नाम है नियासिन, और इसकी कमी से पेलेग्रा होता है, और पेलेग्रा में थ्री डी साइन सिम्टम्स जो है वो देखने को मिलते हैं, dermatitis, dementia and diarrhoea. Next question देखिए, which of the following is a component of coenzyme A. यहाँ पे आपको पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कोएंजाइम ए का कंपोनेंट है। तो यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना वो क्या करना है आपको ऑप्शन फर्स्ट विटामिन ए या फिर रेटिनॉल। जो रेटिनॉल है वो कोएंजाइम का क्या है, कंपोनेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, megaloblastic anaemia is caused due to the deficiency of. जो मेगलोब्लास्टिक एनीमिया है वो किसकी डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज कंडीशन है? यहाँ पर आपको आंसर में करना है option first cobalamin. Next question देखिए, which of the following vitamin is also known as cobalamin. जो कोबालामाइन है उसको कौन से विटामिन के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे आपको आंसर में करना है option B vitamin B twelve है। विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है कोबालामाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, name of name the vitamin which take part in blood clotting. आपको यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा विटामिन है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, और ये आपको दोबारा ये क्वेश्चन मिल गया है। नहीं, जो विटामिन के है ये ब्लड क्लॉटिंग का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Vitamin C is present in, जो विटामिन सी है वो किसमें प्रेजेंट होता है? यहाँ पर तीन ऑप्शन मतलब चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसमें विटामिन सी पाया जाता है? यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन फर्स्ट यानी ऑप्शन ए, टोमेटोज, जो टमाटो होते हैं उनमें विटामिन सी पाया जाता है। पपैया एंड गुएवा, इनमें विटामिन ए होता है। क्या होता है इनमें? विटामिन ए होता है, विटामिन सी नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, enlargement of thyroid gland due to the deficiency of, जो थायराइड ग्लैंड है अगर वो एनलार्ज हो रही है तो ये किसकी कमी से हो रही है? यहाँ पर आपको आंसर में करना है ऑप्शन सी आयोडीन। आयोडीन की डेफिशिएंसी से गोइटर होगा और गोइटर की कंडीशन में जो थायराइड ग्लैंड है वो एनलार्ज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, all are vitamin deficiency disease except, सभी जो डिजीज कंडीशन है वो क्या है, विटामिन की कमी से होती है, एक को छोड़कर। यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना वो क्या करना है, ऑप्शन ए मरासमस। जो मरासमस है वो प्रोटीन यानी PEM protein energy malnutrition है, ना कि विटामिन की डेफिशिएंसी होने वाली डिजीज कंडीशन। बाकी सभी क्या है, ये विटामिन की डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, calcium deposition in soft tissues is due to, जो सॉफ्ट टिश्यूज है उसमें कैल्शियम डिपोजिशन होता है वो किसकी वजह से होता है? यहाँ पर आपको आंसर में करना है option B excess of vitamin D. अगर विटामिन डी ज़्यादा हो जाए तो उसकी वजह से कैल्शियम जो है वो कहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगा, सॉफ्ट टिश्यूज़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, deficiency of calcium may lead to a condition called, अगर कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाए तो इसकी वजह से कौन सी डिजीज कंडीशन कॉज होगी? यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सी टिटेनी। टिटेनी जो है वो कैल्शियम की डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, deficiency of vitamin A cause, जो विटामिन ए है उसकी डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस होगा। दो तीन बार ही क्वेश्चंस ऐसे ही है कि क्वेश्चंस बार बार जो रिपीट होते रहते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। वैसे ये क्वेश्चन आपको पहले भी बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Marasmus and kwashiorkor are both disease occurring in infants due to the deficiency of which nutrients. जो मरासमस एंड क्वाशियोरकर है ये दोनों ही डिजीज कंडीशंस जो है वो इन्फेंट्स के अंदर देखी जाती है। ये किसकी वजह से होती है, किसकी कमी से होती है? यहाँ पर आपको आंसर में करना है ऑप्शन डी प्रोटीन, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, vitamin A prophylaxis programme was launched in the year. Very very important question, ये आपके एग्जाम में ज़रूर पूछा जा सकता है कि जो विटामिन ए प्रोफाइलेक्सिस प्रोग्राम है वो कब लॉन्च किया गया था। आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्तर। उन्नीस सौ सत्तर में vitamin A prophylaxis programme launch किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, administration of first dose of vitamin A is given at, जो विटामिन ए है उसकी फर्स्ट डोज जो है वो कब एडमिनिस्टर की जाती है? तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सी नाइन मंथ। ये मीजल्स के साथ में दी जाती है, यानी जो मीजल्स की फर्स्ट डोज होती है या फिर जो मीजल्स की वैक्सीन लगती है वो भी नौ महीने पे लगती है और विटामिन ए की फर्स्ट डोज भी नौ महीने पे लगती है। साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना है जो फर्स्ट डोज विटामिन ए की होती है वो दो लाख इंटरनेशनल यूनिट होती है। कितनी? दो लाख इंटरनेशनल यूनिट। बाकी जो जितनी भी डोज लगती है विटामिन ए की, जितनी भी डोज एडमिनिस्टर की जाती है वो सभी एक लाख इंटरनेशनल यूनिट एडमिनिस्टर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Iodine deficiency disorder control programme was launched in, जो iodine deficiency disorder control programme है जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं IDDCP, यानी कि iodine deficiency disorder control programme, ये कब लॉन्च किया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपको करना करना ऑप्शन ए 1963 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, mid day meal programme, very very important, ये स्कूल चिल्ड्रंस के लिए चलाया गया है मिड डे मील प्रोग्राम। तो यहाँ पर आपको पूछा गया है कि mid day meal programme was initiated in the year of, जो मिड डे मील प्रोग्राम है वो कब स्टार्ट किया गया था। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सी उन्नीस सौ बासठ। उन्नीस सौ बासठ में mid day meal programme start किया गया था और ये स्कूल चिल्ड्रंस के लिए स्पेशली चलाया गया है। ये मोस्टली जो स्कूल चिल्ड्रंस होते हैं उन्हीं को इसका फ़ायदा मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, role of nurse in mid day meal programme is, यहाँ पर आपको पूछा गया है कि नर्स का क्या रोल है मिड डे मील प्रोग्राम के अंदर। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना option D all of the above. जो हेल्थ है उसको असेसमेंट करना है, प्लानिंग को इवेल्युएट करना है, न्यूट्रिशन की एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट यहाँ पर जो इसके हिंदी के जो MCQs है, यानी जो हमने डिस्कस किया अभी जितने भी क्वेश्चंस, उनका जो हिंदी रूपांतर है वो आपको मिल जाएगा, या फिर यानी कि हिंदी ट्रांसलेशन में ये सभी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। अगर आपको कहीं पर भी दिक्कत हो इंग्लिश में समझने में तो आप हिंदी में भी इनको पढ़ सकते हैं। और ये पीडीएफ सिर्फ और सिर्फ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए और ये पीडीएफ आप ले लीजिए। अभी जो आगे हम जो सेकेंड और थर्ड जो यूनिट है वो हम डिस्कस करने वाले हैं, थोड़ा फास्टली देखेंगे क्योंकि अभी BNS 042 भी पूरी पड़ी है तो एग्ज़ाम भी नज़दीक आ गए हैं, तो हम थोड़ा फास्टली चलेंगे, इसलिए आप जल्दी से जल्दी जितने भी क्वेश्चन सॉल्व हो सके उतने आप सॉल्व कीजिए ताकि आपकी एग्ज़ाम में हेल्प हो सके। फिर मिलेंगे दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.